हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, बाहर ना बहुत ज़ोरों की बारिश हो रही है और ऐसे बारिश के मौसम में ये डिश तो बनता ही है। तो इस डिश के लिए हमें क्या चाहिए? ब्रेड, सूजी, कैप्सिकम, अनियन और सॉल्ट। और चिली फ्लेक्स अगर आप चाहे तो यूज़ कर सकते हैं और नहीं भी। अगर बच्चे खा रहे हैं तो नहीं यूज़ करना ही अच्छा है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सूजी में थोड़ा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और फिर पानी से उसे थोड़ी देर के लिए भिगो के रखेंगे सूजी फूलने तक। अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे और जब तक सूजी फूलती है तब तक हम लोग ब्रेड को तैयार कर लेते हैं। देखिए, सूजी को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम लोग अगर चिली फ्लेक्स यूज़ करेंगे तो इसी सूजी में आपको चिली फ्लेक्स डालना है। अब ब्रेड को हम लोग क्या करेंगे, देखिए मैं किस तरह से काट रही हूँ उसी तरह से आप लोग इस, इस ब्रेड को भी पीसेस कर लीजिए। फोर पीसेस होंगे इसमें, एक ब्रेड में चार पीस। अगर ब्रेड बड़ा हो तो छः पीस भी हो सकता है। और उसके बाद जो फुला हुआ सूजी है उसमें हम लोग क्या करेंगे, ब्रेड को अच्छी तरह से डुबो के और सूजी को ब्रेड के इस पार और उस पार दोनों साइड में अच्छे से लगा लेंगे। अगर आपको, अगर आप ब्रेड में थोड़ा पानी भी यूज़ करेंगे, पानी यूज़ करके अगर ब्रेड को थोड़ा स्मैश करके पानी को निकाल दे और उसके बाद ब्रेड के ऊपर में सूजी को अच्छी तरह से लगा ले। आपको जिस तरह से सुविधा हो आप वैसे लगाइए, या तो आप बोल के अंदर ब्रेड को दे दीजिए या फिर ब्रेड को हाथ में रख के चम्मच से ऊपर में ब्रेड के ऊपर में स्प्रेड कर दीजिए सूजी। इस तरह से दोनों साइड सूजी से आपको स्प्रेड कर देना है। और फिर आप ऑयल, ऑयल में, रिफाइंड ऑयल में थोड़ा सा इसे दोनों साइड पका लें। ये बहुत ही चटपटा होता है खाने में, आप ज़रूर से इसे ट्राई कीजिए। अगर आपको थोड़ा तीखी खाना है तो फिर सूजी में थोड़ा चिली फ्लेक्स या फिर मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। मेरे बच्चों को एकदम ही तीखा खाना पसंद नहीं है, इसलिए मैंने चिली यूज़ नहीं किया। फिर अच्छी तरह से दोनों साइड फ्राई करने के बाद बस इसके बाद ज़्यादा कुछ नहीं करना है। अगर आपके पास कैप्सिकम अवेलेबल ना हो तो आप धनिया यूज़ कर सकते हैं, बट कैप्सिकम से इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। अगर नहीं हो इमरजेंसी में तो आप धनिया भी यूज़ कर सकते हैं।
दोनों साइड अच्छे से पकाने के बाद हाँ टिश्यू पेपर का यूज़ ज़रूर कीजिए, जो कि एक्स्ट्रा ऑयल खींच लेगा। एक्स्ट्रा ऑयल के लिए टिश्यू पेपर जिस भी डिश में आप रखेंगे इसको टिश्यू पेपर देखिए रखिए। बस देखिए रेडी हो गई हमारी डिश और बस इसके बाद कुछ नहीं करना है, ऊपर में सॉस डालना है। मेरे पास ये पाउच था सॉस का, जो कि मुझे फ्री में मिला था सॉस के बॉटल के साथ। तो बस इसमें सॉस अच्छे से डालना है और कोई चाहे तो इमली सॉस भी यूज़ कर सकता है, वो भी बहुत अच्छा लगता है खाने में। और इसके ऊपर अनियन और कैप्सिकम स्प्रेड कर देना है और बस रेडी। अच्छे से ऑनियन और कैप्सिकम दे देना है। अगर आपको और भी सॉस चाहिए तो आप अलग से सॉस ले सकते हैं। और बस रेडी। और दोस्तों आप इसे ज़रूर से बनाइए और बना के टेस्ट करके मुझे ज़रूर बताइए कैसा लगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Okay bye. और अच्छे लग अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर दीजिए। Thank you.